हेलो दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Jawahar Navodaya Vidyalaya के इस information centre daily dozze box पर। और आज आप सभी के लिए जो क्लास इलेवेंथ के बच्चे हैं उनके लिए तीन इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैं आज के इस वीडियो में बताने वाला हूं, जो मैंने किए हैं आप सभी के लिए। आप सभी लोगों के सवाल बहुत सारे थे कि क्लास इलेवेंथ का रिजल्ट कब आएगा, तो उसके लिए मैंने दो चीज़ें की हैं और एक एक्स्ट्रा पॉइंट जो आपको बताने वाला हूं बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वैल्यूएबल है, और ये भी चीज़ आज पता की है। रिजल्ट कब आएगा इसका भी जवाब आपको मिलेगा as per the NVS voice. ये एनवीएस के लिए कुछ एक ऐसी चीज़ की है जिससे एक या दो दिन के बाद आप सभी को कुछ ना कुछ प्रूफ ज़रूर देखने को मिलेगा कि भाई क्लास इलेवेंथ का रिजल्ट कब आने वाला है। तो तीन स्ट्रेट फॉरवर्ड पॉइंट और तीन स्ट्रेट फॉरवर्ड पॉइंट्स के साथ वीडियो ख़त्म। सबसे पहले मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं कि आप लोगों का एक सवाल सबसे ज़्यादा आ रहा है कि क्लास इलेवेंथ का रिजल्ट कब आएगा। आठ जून टेंटेटिव डेट थी, भाई आठ जून को आ सकता था लेकिन आठ जून को नहीं आया। रीज़न हमने बता दिया, वेस्ट बंगाल का जो रिजल्ट है वो अभी तक एनवीएस हेडक्वार्टर्स नहीं पहुंचा है, दैट इज़ वाई आपका रिजल्ट अभी अपलोड नहीं किया गया। दूसरी चीज़, रिजल्ट कब आएगा, इसी सवाल को लेकर आज सुबह लगभग पौने दस बजे मैंने कॉल किया Navodaya Vidyalaya समिति के हेडक्वार्टर्स में, ठीक है। वहां से as per the NVS voice, according to NVS मुझे ये संदेश मिला कि आज आएगा भैया तीन चार दिन में। मैंने कहा कि भाई क्लास टेंथ का रिजल्ट आए हुए काफ़ी समय हो गया है, अब तो क्लास अलेवेंथ का रिजल्ट आ जाना चाहिए, तो आज आएगा भैया, तीन या चार दिन में आ जाएगा भैया। तो इसका मतलब यह है तीन या चार दिन मैं एक सप्ताह मान के चल रहा हूं कि आपके लिए जो रिजल्ट है वो एक सप्ताह के अंदर घोषित हो सकता है Navodaya Vidyalaya समिति की वेबसाइट पर या फिर Jawahar Navodaya Vidyalaya के अंदर आपका रिजल्ट भेजा जा सकता है। दूसरी चीज़, आप सभी के लिए मैंने एक चीज़ की है, कमिश्नर साहब को ईमेल भी किया है, आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। ईमेल में मैंने पूछा है भाई क्लास इलेवेंथ का रिजल्ट कब आएगा, और जैसे ही इस ईमेल का रिप्लाई आता है आप सभी को बता दिया जाएगा, सूचित कर दिया जाएगा। और इसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑल पे लगा लो, क्योंकि अगला वीडियो इसी टॉपिक पर आने वाला है। तीसरी चीज़, एक कमेंट अभी कुछ समय पहले आया था कि क्लास इलेवेंथ में जिन बच्चों का एडमिशन होता है, क्या उन बच्चों को बर्थ सर्टिफिकेट देने की आवश्यकता होती है? जो बच्चे सिलेक्ट होते हैं, एडमिशन लेने जाते हैं, क्लास सिक्स में तो बर्थ सर्टिफिकेट लगता है, क्लास नाइन्थ में भी बर्थ सर्टिफिकेट लगता है, क्या क्लास इलेवेंथ में बर्थ सर्टिफिकेट लगेगा? तो भाई इस सवाल का जवाब है ना।
ना भैया, नहीं लगेगा। क्लास अलेवेंथ में आपका बर्थ सर्टिफिकेट नहीं लगेगा, क्योंकि जो क्लास टेंथ की मार्कशीट होती है वही काम करेगी as it is birth certificate, यानी जन्म प्रमाण पत्र की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। आप अगर क्लास टेंथ की मार्कशीट लगाते हो तो फिर आपको उसी मार्कशीट से ही आपकी बर्थ जो है वो प्रूफ हो जाएगी और आपको बर्थ सर्टिफिकेट नहीं देना पड़ेगा। तो तीन स्ट्रेट फॉरवर्ड पॉइंट्स थे, वीडियो खत्म, इसके आगे कोई इन्फॉर्मेशन नहीं। लेकिन आपका एक काम है, आपको चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑल पे लगाना है और इस वीडियो को शेयर करना है ताकि जो बच्चे इंतजार कर रहे हैं वो बच्चे परेशान ना हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, बाय, टेक केयर।